गूड बॉर्णिंग डियर इस्टुडेंट्स सौरफ सर की आउनलाइन इंगलिस क्लास में आप सभी का स्वागत है तो क्लास 11 का जो चैप्टर नमबर फस्ट है दा पोर्ट्रेट आफ ए लेडी उसकी जो लाइन्स लिखी हूं है उनको यह देखते हैं लिका है दा मॉर्णिग अगली सुभा सी वज टेके निल वह बीमार हो गई अगले सुभा वह बीमार हो गई इट वाइस ए्माइल्ड फीबर यहां माइल्ड माने हलका यहां हलका बुखार था एंड डाक्टर टोल और डाक्टर ने हमें बताया दैट इट गोड़ गो किया चला लेकिन मेरी दादी माँ इस पर दूसरी तरीके से सोचती थी उन्होंने हमें बताया that her end was near कि उनका रत्यू का समय निकटा गया है अपने जीवन के अंतिम छड़ों या अंतिम घंटों से पहले दे लास्ट चैप्टर आप हर लाइप अपने जीवन की यात्रा समाप्त करने के अंतिम छड़ों से पहले चैड़ उमिटेड उन्होंने प्रें की उन्होंने च्छोड़ दिया तो क्या नोगों की बात करना टोप्रेस नु to waste any more time talking to us उन्होंने प्राथना शुरू कर दी और वो अपना समय हम लोगों से बात चीत करके बरबाद नहीं करना चाहती थी we protested हमने बिरोध किया but she ignored लेकिन उन्होंने इसे अंदेखा किया our protest हमारे बिरोध को she lay peacefully वो शांति पूरवक लेटी रही in the bed bed में praying and telling her weeds उन्होंने प्राथना की और वो अपने माले के मनकों को गिंती रही तो आज के लिए बस इतना ही that's all thank you